Hello everyone, Commerce Adhhyan में हम देखेंगे Financial Accounting जो आपका सब्जेक्ट है बीकॉम फर्स्ट ईयर का, उसमें जो चैप्टर है Departmental Accounts, इसको हम डिटेल में डिस्कस करेंगे इस वीडियो में। जानेंगे इसकी meaning, advantages and allocation of expenses क्या क्या हैं। ठीक है, तो अगर हम बात करें बच्चे Departmental Accounts की, तो डिपार्टमेंट को समझना इंपॉर्टेंट है। डिपार्टमेंट तो आप जानते ही होंगे ना कि जो भी एक बड़ा बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन होता है उसमें डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स होते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर हम मान लेते हैं ना कि एक कोई इंश्योरेंस कंपनी है, है ना, क्या है, तो सबसे पहले हम डिपार्टमेंट को अगर हम समझें तो यहाँ पे हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि एक इंश्योरेंस कंपनी है। अब वो इंश्योरेंस कंपनी क्या कर रही है, आपको medical and health insurance provide करती है, साथ ही साथ वो आपको लाइफ इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है, साथ ही साथ आपको वो फायर इंश्योरेंस प्रोवाइड करती है। ठीक है, फिर साथ ही साथ वो मरीन इंश्योरेंस भी प्रोवाइड करती है। ठीक, ये वो इतने टाइप्स के इंश्योरेंस आपको दे रही है कि आप मेडिकल एंड हेल्थ इंश्योरेंस ले सकते हैं, लाइफ इंश्योरेंस ले सकते हैं, फायर इंश्योरेंस करवा सकते हैं, है ना, साथ ही साथ आप मरीन इंश्योरेंस भी करवा सकते हैं। अब जो वो इंश्योरेंस कंपनी है वो जानना चाहेगी डिफरेंट डिफरेंट जो उसके अलग अलग डिपार्टमेंट्स, उन्होंने उन्होंने क्या किया कि उन्होंने मेडिकल और हेल्थ इंश्योरेंस का अलग डिपार्टमेंट कर दिया, लाइफ इंश्योरेंस अलग कर दिया, फायर एंड मरीन इंश्योरेंस को अलग डिपार्टमेंट में कर दिया। ठीक है, अब वो इन पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स के लिए ना ये जानने के लिए कि इन पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स में प्रॉफिट हुआ, प्रॉफिट होगा उनको या लॉस होगा, तो वो इसके लिए अलग से अकाउंट्स बनाती है। हर एक पर्टिकुलर डिपार्टमेंट का अकाउंट बनाया जाता है ताकि उस पर्टिकुलर डिपार्टमेंट के प्रॉफिट एंड लॉस को जाना जा सके। तो वही होता है आपका डिपार्टमेंटल अकाउंट। ठीक है, ये एग्जाम्पल समझ में आ गया। एक और एग्जाम्पल देख लीजिए, मान लीजिए एक कोई कंपनी है, कंपनी के तौर पे हम रख लेते हैं जैसे सैमसंग कंपनी है और उसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स हैं। ठीक है, तो जो आपका ये सैमसंग कंपनी है इसके बहुत सारे प्रोडक्ट्स बनते हैं मार्केट में देखता है, जैसे फ़ोन है हमारे पास, है ना, सैमसंग का मोबाइल मोबाइल हो गया आपका, फिर है सैमसंग का आपके पास टेलीविज़न घर में देखने को मिल जाता है, फ्रिज भी बनती, फ्रिज भी होती है सैमसंग की। ठीक है, फिर साथ ही साथ आप देख लीजिए कोई लैपटॉप, टैबलेट, ये सब भी बन रहे हैं। तो अब ये कंपनी बड़े लेवल पे प्रोडक्शन कर रही है, डिफरेंट टाइप्स के प्रोडक्ट को बना रही है, लाइक मोबाइल, टेलीविज़न, है ना, फ्रिज या फिर आपके लैपटॉप्स। तो अब वो क्या करेगी कि अगर वो इन सब का एक साथ बनाएगी, जो भी अकाउंट्स प्रिपेयर करेगी, तो सबका एक साथ पता चलेगा कि क्या हुआ, प्रॉफिट हुआ या लॉस हुआ। लेकिन अगर वो डिफरेंट मीन्स वो सिर्फ और सिर्फ मोबाइल का जानना चाहती है कि जब मोबाइल का हमने प्रोडक्शन किया, उसको सेल किया तो कितना प्रॉफिट हुआ, कितना लॉस हुआ, तो फिर वो ये जानने के लिए कि मोबाइल पे कितना हमें क्या हुआ है, खर्चा कितना किया गया, कितना प्रॉफिट हो रहा है, कितना लॉस, तो वो मोबाइल के लिए अलग डिपार्टमेंट बनाएगी और उस मोबाइल डिपार्टमेंट जो है वो क्या करेगा, वो उसके लिए सिर्फ अकाउंट प्रिपेयर करेगा, सिर्फ मोबाइल का अकाउंट प्रिपेयर करेगा। ठीक है, सेम वैसे ही टेलीविज़न हो जाएगा। तो जैसे मान लीजिए कंपनी हम मान लेते हैं कि एक ही रहेगी, बस जब आप अकाउंट्स बनाते हैं तो यहाँ पे भी प्रॉफिट एंड लॉस जानने के लिए प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनता है जनरली, जो हमने क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में पढ़ा हुआ है, ठीक है। तो वहाँ पे जनरली क्या होता है, एक कॉलम बनता था, लेकिन यहाँ पे जितने डिफरेंट डिपार्टमेंट होंगे उतने कॉलम्स बन जाएंगे डिपार्टमेंट्स के लिए। लाइक मोबाइल डिपार्टमेंट के लिए अलग कॉलम बना सकते हैं, टीवी के लिए अलग, फ्रिज के लिए अलग, लैपटॉप के लिए अलग, ठीक है। तो सबका अलग अलग प्रॉफिट एंड लॉस पता चल जाएगा, ठीक है, समझ गए। तो ये होते हैं कि वो जब वो क्या करते हैं, अपने अलग अलग प्रोडक्ट्स के लिए अलग अलग डिपार्टमेंट को डिसाइड कर देते हैं, तो वो जब पर्टिकुलर डिपार्टमेंट अकाउंट्स बनाते हैं उस पर्टिकुलर प्रोडक्ट के लिए, तो वो हो जाता है आपका डिपार्टमेंटल अकाउंट बच्चे, ठीक है। तो वो चाहे एक इंश्योरेंस कंपनी हो, चाहे वो कोई प्रोडक्ट, किसी भी प्रोडक्ट को बनाने वाली कंपनी हो, ठीक है, सभी पे अप्लाई होता है। अब हम यहाँ पर इसकी मीनिंग को थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पे तो मैंने आपको समझा दिया, आपको समझ में आ गया होगा। मीनिंग देख लेते हैं। In a departmental accounting system each department has its own books of account. देखिए हर एक डिपार्टमेंट, ईच डिपार्टमेंट की बात करें, जैसे मोबाइल डिपार्टमेंट है तो वो अपना अलग बुक्स ऑफ अकाउंट्स प्रिपेयर करेगा, टीवी डिपार्टमेंट अपना अलग करेगा, लैपटॉप अपना अलग करेगा, ठीक है। A business creates and keeps separate accounts for various division within its organization. तो जो भी ऑर्गेनाइजेशन है, जो उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट डिवीज़न किए हैं, जो कई सारे उन्होंने अपने बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन में डिपार्टमेंट में डिवाइड कर दिया है, उसके लिए वो एक सेपरेट अकाउंट्स बनाते हैं, क्रिएट करते हैं, ठीक है। क्या जान सकें? प्रॉफिट एंड लॉस को जानने के लिए, ओके। और ये जो है आपका एक टाइप्स ऑफ अकाउंटिंग है, डिपार्टमेंटल अकाउंट्स जो है एक types of accounting, method of accounting है, जिसके द्वारा प्रॉफिट एंड लॉस को जाना जाता है, ठीक। When business is divided among departments, then the accounts which are kept for these departments are called departmental accounts. तो जब कभी भी बिजनेस को अलग-अलग, मतलब कई सारे डिपार्टमेंट्स में डिवाइड कर दिया जाता है, तो जब वो डिपार्टमेंट्स पर्टिकुलर अकाउंट्स बनाते हैं तो वैसे उन्हीं जो डिपार्टमेंट्स के अकाउंट्स होते हैं उन्हीं को आप यहाँ पे departmental accounts बोलते हैं, ठीक है बच्चा। तो ये नॉर्मल से ही इसकी मीनिंग थी, आप ये लिख सकते हैं या आप अपने अकॉर्डिंग में इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं अगर समझ में आ गया होगा तो, ठीक है। अब हम इसकी बात करेंगे एडवांटेजेस ऑफ departmental accounts क्या क्या होते हैं। तो पहला है टू नो प्रॉफिट। जाहिर सी बात है जितने भी जो भी बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है, जब उन्होंने डिवाइड कर दिया अपने सारे काम को कई सारे पार्ट्स में, तो हमने बोल दिया वो डिपार्टमेंट्स उन्होंने बना दिए, ठीक है। जब वो पर्टिकुलर डिपार्टमेंट्स के लिए अकाउंट्स प्रिपेयर करेंगे तो उनका मोटिव क्या होगा? मोटिव तो यही होगा कि प्रॉफिट हो रहा है ये जानना चाहेंगे, या लॉस हो रहा है या ये जानना चाहेंगे। तो trading and profit and loss account जो आप अभी तक बनाते आए थे क्लास इलेवेंथ और ट्वेल्थ में आपने पढ़ा था, वही यहाँ पर बनता है। बस क्या होता है, बिजनेस एक है तो वहाँ पे जो उनके डिफरेंट डिपार्टमेंट्स हैं तो उनके लिए अमाउंट का जो कॉलम होता है वो डिफरेंट डिफरेंट हो जाता है, ठीक है। बाकी सेम फॉर्मेट होता है। अभी हम आगे डिस्कस करेंगे इसका कैसे फॉर्मेट बनेगा उसको भी।
चलिए सेकेंड है to help in increasing efficiency. अब जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उनकी जो काम करने की कुशलता है उसको बढ़ाने में भी बहुत ज़्यादा मददगार होते हैं Departmental Accounts, क्योंकि उन्हें पता होता है ना कि अब जैसे मान लीजिए जो सैमसंग कंपनी है उन्होंने मोबाइल का अलग डिपार्टमेंट रखा, टीवी का अलग रखा, लैपटॉप का अलग रखा, फ्रिज का अलग रखा, है ना। अब उन्हें पता है कि किस डिपार्टमेंट में कितनी इफिशिएंसी के साथ काम हो रहा होगा, क्योंकि जब वो अलग-अलग अकाउंट सबके लिए प्रिपेयर होंगे तो उन्हें पता होगा कि पर्टिकुलर डिपार्टमेंट में कितना खर्चा किया जा रहा है उसके प्रोडक्शन पे, है ना, और वहाँ से कितना प्रॉफिट हो रहा है हमें, तो कौन ज़्यादा प्रॉफिट करके दे पा रहा है, कहाँ पे कम हो रहा है या कहाँ पे कौन सा डिपार्टमेंट हमारा लॉस में जा रहा है, तो वो वहाँ पे अपनी वर्क एफिशिएंसी को इंक्रीज़ कर सकते हैं जान करके, ठीक है। तो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होता है departmental accounts. Help in framing business policy. अब बिजनेस पॉलिसी को फ्रेम करने में भी मददगार होते हैं डिपार्टमेंटल अकाउंट, ठीक है। ये जान सकते हैं ना, मान लीजिए कहाँ पर कौन सी पॉलिसी फॉलो की जा रही है, मोबाइल डिपार्टमेंट में कौन सी पॉलिसी को फॉलो कर किया जा रहा है, मीन्स जहाँ पर जो भी पॉलिसी जिस तरीके से वर्क कर रही होगी इफिशिएंटली, तो वो क्या करेंगे, वो दूसरे डिपार्टमेंट में भी उन वर्क एफिशिएंट जो बिजनेस पॉलिसीज़ हैं उसको फ्रेम कर सकते हैं, उसको अप्लाई कर सकते हैं, है ना, ताकि दूसरे डिपार्टमेंट में भी प्रॉफिट के रेशियो को बढ़ाया जा सके, ठीक है। हेल्प इन इंक्रीजिंग प्रॉफिट्स, पहला तो प्रॉफिट जानना होता था, साथ ही साथ अब Departmental Accounts इसलिए बनता है ताकि वो प्रॉफिट को टाइम के साथ इंक्रीज़ कर सके, ठीक है, क्योंकि उनको पता है कि अगर मान लीजिए मोबाइल में अच्छा काम हो रहा है और मैन पावर यहाँ पर ज़्यादा है, लेकिन अगर उन मैन पावर को कम कर दिया जाए और टेलीविज़न पे लगा दिया जाए तो इसकी भी इफ़िशियंसी को या इसकी प्रॉफिटेबिलिटी को बढ़ाया जा सकता है, ठीक है। तो वो क्या कर सकते हैं, उस तरीके से वो अपने प्रॉफिट को इंक्रीज़ करने की कोशिश कर सकते हैं, क्योंकि डिफरेंट डिपार्टमेंट से डिफरेंट वर्कर्स काम करेंगे, क्योंकि जाहिर सी बात है मोबाइल के लिए हो सकता है उन्होंने डिपार्टमेंट्स को अलग कर रखा है, बिल्डिंग एक हो लेकिन वर्कर्स डिफरेंट डिफरेंट हो, तो वो ये कर सकते हैं, ठीक है। तो जहाँ पे जिस तरीके से वो काम देखेंगे, कहाँ पे क्या चीज़ें उनसे गलत हो रही हैं उसको करेक्ट करेंगे, तो ऐसे क्या होगा, उनकी प्रॉफिट इंक्रीज़ हो जाएंगे फ्यूचर में, ठीक है। चलिए कुछ और पॉइंट्स देखते हैं। Fifth point is to know the real position of the business. अब यहाँ पर जब उन्होंने डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स बनाए, उनके डिफरेंट डिफरेंट अकाउंट्स हैं, है ना, सबके अपने अलग से अकाउंट्स बनाए गए हैं, तो जो बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन है उसे अपनी रियल पोजीशन पता चलती है कि कहाँ पर। साथ ही साथ जब हम अकाउंट्स बनाएंगे ना बच्चा, तो डिपार्टमेंट्स के लिए अलग कॉलम तो रखेंगे, साथ ही में एक हम टोटल का कॉलम रख लेंगे कि सारे ही डिपार्टमेंट्स का टोटल करने पर परचेज कितना आया, सेल्स कितना आया, है ना, क्लोजिंग स्टॉक कितना आया, खर्चे कितने, वो चीज़। तो वहाँ पर उनके पास पूरा एक ओवरव्यू होगा कि उनका जो बिजनेस है उसकी जो पोजीशन है वो कैसी है। तो एक्चुअल एंड रियल पोजीशन उस बिजनेस ऑर्गेनाइजेशन के सामने होगी, उनके ओनर के सामने होगी, ठीक है। फिर हेल्प इन कंपैरेटिव स्टडी। अब यहाँ पे कंपैरेटिव स्टडी भी कर सकते हैं, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट डिपार्टमेंट्स के जो अकाउंट्स बने आप उनको कंपेयर कर सकते हैं कि किस डिपार्टमेंट पे कितना खर्चा किया गया था, है ना, वहाँ पर कितना प्रोडक्शन का काम किया गया, कितनी सेल हुई है, फिर कितना प्रॉफिट हुआ है, है ना। तो उसको वो कंपेयर कर सकते हैं बहुत ईजीली, क्योंकि सब कुछ सामने होता है, ठीक है। अब यहाँ पर एक और पॉइंट देख लीजिए, Departmental Accounts. देखिए Departmental Accounts मैंने बताया कि एक मेथड ऑफ अकाउंटिंग है जिसको यूज़ किया जाता है प्रॉफिट एंड लॉस को जानने के लिए, ये अकाउंटिंग की जाती है, ठीक है। So departmental accounting is a method of accounting जिसमें आप सेम जैसे आप पहले बनाते थे trading and profit and loss account, वही यहाँ पर बनता है, बट वो डिपार्टमेंट्स का होता है, तो इसलिए यहाँ पे नाम हो जाता है departmental trading and profit and loss account बच्चा। अब ये बनाते कैसे, वहाँ पे जनरली हम कॉलम रखते थे एक, है ना, डेबिट साइड में एक अमाउंट का कॉलम होता था, क्रेडिट साइड में एक अमाउंट का कॉलम होता था। लेकिन जब यहाँ पर डिपार्टमेंट कई सारे हैं तो डिपार्टमेंट के कई सारे कॉलम बन जाएंगे और हम एक टोटल का कॉलम बना लेंगे। सपोज मान लीजिए कि एक ऑर्गेनाइजेशन है, जैसे मैंने माना था कि सैमसंग कंपनी का हम बना रहे हैं, तो वहाँ पे हम मान लेते हैं कि उनका ओपनिंग स्टॉक का मान लीजिए टेलीविज़न का स्टॉक इतना है और मोबाइल का स्टॉक इतना है, फिर उसका हम टोटल करके यहाँ पर दिखा सकते हैं, ठीक है। इस तरीके से आप इसको प्रिपेयर करेंगे, ये पूरा फॉर्मेट है इस तरीके से। फिर टू परचेजेस को शो करेंगे अलग अलग डिपार्टमेंट्स का, फिर उनका टोटल दिखा देंगे, फिर एक्सपेंसेस, फिर जब आप जोड़ते हैं और इधर चीज़ें आप सेल्स दिखा देते हैं अलग अलग डिपार्टमेंट्स के, और फिर उनका टोटल, फिर क्लोजिंग स्टॉक कितना था वो भी। फिर आप जब ऐड कर लेते हैं, ये डेबिट साइड होता है, आप सबको पता है कि ये यहाँ तक का पूरा डेबिट साइड है, ये वाला हमारा क्रेडिट साइड है बच्चा। तो जब हम डेबिट साइड और क्रेडिट साइड बनाने के बाद ऐड करते हैं और लेस करते हैं, तो जब ये वाला साइड हमारा ज़्यादा होता है तो प्रॉफिट आता है, तो ग्रॉस प्रॉफिट आता है, तो हम यहाँ पर शो करते हैं, ठीक है। और अगर ये वाला साइड ऐड करने पर ज़्यादा आता है तो लॉस आता है, तो हम इसको इधर शो करते हैं। तो ग्रॉस प्रॉफिट को जब आप ट्रांसफ़र करते हैं तो आप क्रॉस में ट्रांसफ़र करते हैं जब पी एंड एल में, तो यहाँ पर आ जाता है ग्रॉस प्रॉफिट, है ना, ब्रॉड डाउन करके, और लॉस को ट्रांसफ़र करते हैं तो वो इधर आ जाता है। ऐसे ही आगे कंटिन्यू रहता है ये पूरा प्रोसेस। तो जब इसके प्रैक्टिकल क्वेश्चंस करवाएंगे तो आपको बहुत आसानी से ये पूरा फॉर्मेट और क्लियर हो जाएगा, ठीक है बच्चे। नेक्स्ट वीडियो में ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्कस करेंगे इसके एलोकेशन ऑफ एक्सपेंसेस और ऐसे कौन से एक्सपेंसेस होते हैं कि जो अनएलोकेटेड होते हैं, जिसको हम एलोकेट नहीं कर सकते Departmental Accounts में, ठीक है। ये वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिएगा ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। चैनल पर आप हमारे नए विजिटर हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको बिल्कुल टाइम पर मिलते रहे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and thank you so much for watching this video.